हेलो फ्रेंड्स, मैं savita shekhawat, मेरे चैनल पे आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी सा nashta की रेसिपी लेकर आई हूँ जो आपको बेहद पसंद आएगा और झटपट बनने वाली रेसिपी है। यहाँ पे मैं इंस्टेंट रेसिपी आपको बनाना बताऊँगी जो आपको बेहद ही पसंद आएगी। तो चलिए देख लेते हैं कैसे बनाए। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ subscribe कर ले, बेल आइकन जरूर दबाए ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। इसकी सामग्री मैं आपको साथ साथ बताती रहूँगी। तो सबसे पहले एक बड़ा सा बाउल ले लेंगे जिसमें हम इसका बैटर तैयार कर सकें। और अब इस बाउल के अंदर हम डालेंगे यहाँ पे एक कटोरी भरकर रवा। मैंने यहाँ पे ये कटोरी से माप किया है, सेम कटोरी से सारा माप करेंगे। जितना हम यहाँ पे रवा ले रहे हैं उतना ही हम इसके अंदर ले लेंगे यहाँ पे चावल का आटा। इसके बाद में सेम बाउल से हम जितना हमने रवा लिया था उतना ही हम इसके अंदर दही का इस्तेमाल करेंगे। दही यहाँ पे हल्की सी खट्टी होनी चाहिए, ज़्यादा खट्टी दही का इस्तेमाल हमें नहीं करना है, नहीं तो इसमें खटास आएगा जो खाने में अच्छा नहीं लगेगा। फ्रेश दही का इस्तेमाल करें। साथ में हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसको अच्छे से मिला लेते हैं। पहले हमने थोड़ा ही पानी इसमें ऐड किया है, रिक्वायरमेंट के अनुसार पानी लगेगा। मैं इसमें डालती जाऊंगी और आपको बताऊंगी एंड में इसमें कितना पानी लगा। तो यहाँ पे हम थोड़ा-थोड़ा ही ऐड करते जाएंगे, मिलाते जाएंगे ताकि ये ज़्यादा पतला ना हो। तो इस तरीके से हमने यहाँ पे इसको घोल कर ले लेना है। यहाँ पे बैटर जो है हमारा बिल्कुल गाढ़ा होना चाहिए, पतला नहीं होना चाहिए। तो ये अच्छे से मिक्स हो गया है। इसमें हमने डेढ़ बाउल पानी अभी तक ऐड किया है और यहाँ पे ये बैटर जो है तैयार है। इसको 20 मिनट के लिए रेस्ट दे देंगे और जब तक हम देख लेंगे हमने इसमें क्या-क्या सब्जी डालनी है। तो यहाँ पे हमने एक शिमला मिर्ची, चार हरी मिर्ची, एक मीडियम आकार की गाजर, थोड़ा सा हरा धनिया, दो मीडियम आकार की प्याज और एक कटोरी हमने यहाँ पे मटर के दाने लिए हैं। ये सब्जियां हम बारीक कट कर लेंगे और इसके बाद में अगले प्रोसेस में हमें गैस के ऊपर एक पैन रखना है और उसमें बिल्कुल दो तीन छोटे चम्मच ऑयल डालना है। यहाँ पे ज़्यादा oil का इस्तेमाल नहीं करना है। जैसे ही oil गर्म होगा हम इसमें ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच जीरा। जीरा हल्का सा भुन जाएगा, उसके बाद में ऐड कर देंगे इसमें एक छोटा चम्मच राई। और इसी के साथ में हमने जो सब्जियां ली हैं अभी हमें वो ऐड करनी है। तो पहले हम प्याज को ऐड कर देते हैं। इसी के साथ में ऐड करेंगे यहाँ पे हरी मिर्ची और इनको हमें बिल्कुल हल्का सा ट्रांसपेरेंट होने तक भून कर लेना है इसी तरीके से चलाते हुए। और उसके बाद में हम इसके अंदर डाल देंगे बाकी की सब्जियां। यहाँ पे प्याज को हमें ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट करना है। सब्जियां डालने के बाद में और इनको हमें हल्का सा और भून कर लेना है। तो यहाँ पे हमने गाजर, शिमला मिर्ची भी डाल दी है, इनको लगातार चलाते रहेंगे। और इसके बाद में हम इसमें ऐड कर देंगे जो हमने हरी मटर ली थी उनको हमने ग्राइंडर जार में डालकर दरदरा सा पीस कर लिया है। यहाँ पे मटर का बारीक पेस्ट नहीं बनाना है, बस दरदरा सा ही इसको हमें पीस कर लेना है। अब ये भी इसमें ऐड कर देंगे और इनको हमें लगभग दो तीन मिनट तक लो मीडियम फ्लेम पे इसी तरीके से चलाते हुए भून कर लेना है, जिससे कि मटर का भी कच्चापन निकल जाए। और ये जब आपको लगेगी कि पैन के अंदर चिपकने लगी है, इसका जो मॉइस्चर था वो थोड़ा सा कम हो गया है, उसके बाद में आप समझिए ये तैयार हो गई है। तो यहाँ पे आप देखेंगे ये बिल्कुल अच्छे से सूखी सूखी हो गई है। अब इसमें आपको बिल्कुल भी मॉइस्चर नज़र नहीं आएगा, आपको पूरा जो पेन है ये चिपकता हुआ नज़र आएगा। तो समझिए ये तैयार हो गया है। अब चलते हैं अगले प्रोसेस की तरफ। तो जो बैटर हमने घोल कर रखा था उसको अच्छे से मिक्स करेंगे और अब इसके अंदर मिक्स कर देते हैं। जो हमने सब्जियां अभी पकाकर तैयार की है वो पूरी सब्जियां इसके अंदर ऐड करेंगे। यहाँ पे हमने गरम-गरम सब्जी ही इसके अंदर ऐड कर दी है। इसके बाद में थोड़ी सी धनिया पत्ती भी इसमें ऐड कर लेंगे और अब डालेंगे इसमें थोड़े से सूखे मसाले। तो यहाँ पे आप टेस्ट के अनुसार इसके अंदर तीखा डालें। मैं यहाँ पे एक छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चिली पाउडर भी इसके अंदर ऐड कर सकते हो। इसके बाद में इसमें मैंने एक छोटा चम्मच चाट मसाला ऐड किया है और साथ में एक छोटा चम्मच इसमें नमक ऐड किया है। चाट मसाला डालने से स्वाद बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है, तो आप ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। और अब इसको हम पूरा अच्छे से मिलाकर तैयार करेंगे यहाँ पे। और इसके बाद में अगर आपको लगे ज़्यादा गाढ़ा है तो पानी डालकर कंसिस्टेंसी इसकी सेट कर ले, लेकिन अभी ये परफेक्ट है। तो इसके अंदर मैं ऐड कर देती हूँ यहाँ पे एक छोटा चम्मच बेकिंग सोडा। यहाँ पे सोडा जो है हमें बिल्कुल लास्ट में डालना है और फिर थोड़ा सा पानी डालकर इसको बिल्कुल अच्छे से मिक्स करना है। यहाँ पे ज़्यादा देर तक नहीं फेंटना है, केवल इसको मिक्स करके लेना है। अब ये बिल्कुल रेडी है नाश्ता बनाने के लिए। तो चलते हैं अगले प्रोसेस में। हमने यहाँ पे इडली का कुकर लिया है। अगर आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं है, आप कोई भी कढ़ाई ले लो, उसमें स्टैंड रख के भी बना सकते हो। तो हमने यहाँ पे पहले सांचे को ऑयल के साथ अच्छे से ग्रीस किया। उसके बाद में इस तरह से हम सांचे में थोड़ा थोड़ा बैटर डालेंगे, बिल्कुल जितना इसका सांचा है उतना भरेंगे, ऊपर तक नहीं भरना है। और अब इनको हमें लगभग पंद्रह से बीस मिनट तक पकने देना है। पहले एक दो मिनट फुल रखेंगे आँच, उसके बाद में कम कर देंगे। और यहाँ पे टोटल हमने इसको बीस मिनट तक पकाया है। अब इसको चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास चाकू है, चाकू डालकर इसको चेक करेंगे। तो चाकू यहाँ पे बिल्कुल क्लीन निकला है, इसका मतलब ये अच्छे से पक गया है। ढक्कन लगाकर एक दो मिनट ऐसे ही छोड़ देंगे, उसके बाद में हम इनको निकालेंगे। तो यहाँ पे हमने पूरे सांचे बाहर निकाल लिए हैं और यहाँ पे एक चम्मच की सहायता से इनको हम निकाल लेंगे। और इसको और ज़्यादा swadisht बनाने के लिए हमने वापस एक दो चम्मच ऑयल ऐड कर लिया है। ऑयल जैसे ही गर्म होता है इसमें डालेंगे थोड़ा सा राई और साथ में आप जीरा भी ऐड कर सकते हो थोड़ा सा। इसी के साथ में एक चम्मच इसमें डाल देंगे हम यहाँ पे उड़द की दाल। और अगर आपके पास करी लीव्स हैं तो वो भी इसके अंदर ऐड कर सकते हो, मेरे पास नहीं है अभी, मैं नहीं कर रही हूँ। और थोड़ा सा हमने यहाँ पे ग्रेट किया हुआ सूखा गोला लिया है, ये भी इसमें ऐड करेंगे। इनको हल्का सा भुनने देंगे और ऊपर से हमने जो नाश्ता तैयार किया है वो इसमें डालेंगे और इनको हम पलट कर एक दो मिनट के लिए इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। तो ये जो नाश्ता है ना और भी ज़्यादा टेस्टी हो जाता है। आप इस तरीके से ज़रूर बनाकर देखना, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और टेस्टी सा नाश्ता बनकर तैयार होता है और हेल्दी भी है क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा तेल का इस्तेमाल नहीं हुआ है। हमने इसको सॉस और हरी चटनी के साथ में सर्व किया है। और अगर आपको आज की recipe pasand आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और मेरे चैनल को subscribe करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए, अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।